Good morning. Semester three paper six. Semester three को Paper 6 में पढ़ना है साइकोलॉजिकल रिसर्च, मनोवैज्ञानिक शोध। मनोवैज्ञानिक शोध के अंतर्गत आप लोगों को पढ़ना है, मैं Unit 3 पढ़ाऊंगी और Unit 3 में पढ़ना है methods of data collection. Methods of data collection, प्रदत्त संग्रह की विधियां, प्रदत्त संग्रह की विधियां, ये आप लोगों को Unit 3 में पढ़ना है। इसके अंतर्गत आप लोगों को पढ़ना है ऑब्जर्वेशन, निरीक्षण, इंटरव्यू, साक्षात्कार, क्वेश्चनायर, प्रश्नावली, केस स्टडी, केस अध्ययन। यहाँ पर आप लोगों को ऑब्जर्वेशन, निरीक्षण में ये बतलाना है कि आप किस प्रकार से डेटा कलेक्शन करते हैं, किस प्रकार से आप प्रदत्त संग्रह करते हैं किसी भी रिसर्च के लिए, किसी भी शोध के लिए, किसी भी अनुसंधान के लिए। अनुसंधान और रिसर्च का अर्थ ही होता है पुनः फिर से एक नई अनुसंधान करना। यहाँ पर बहुत ही जनरल भाषा में, साधारण भाषा में कहा जाता है, नई चीज़ों की खोज करना ही अनुसंधान कहलाता है। हम लोग सेमेस्टर 1 में, 2 में पढ़ चुके हैं मेथड्स में, ओनली मेथड्स में, विधियां में ऑब्जर्वेशन मेथड्स, निरीक्षण विधि। निरीक्षण विधि क्या है, उसके कितने प्रकार हैं, उनके कौन-कौन से गुण दोष हैं। यहाँ पर इन सब चीज़ों को नहीं देखना है। यहाँ पर ये पढ़ना है आपको कि निरीक्षण विधि के द्वारा किस प्रकार से किसी शोध में डेटा का कलेक्शन, प्रदत्त का संग्रह किया जाता है। ठीक है, इसके लिए ये बतलाने की आवश्यकता नहीं है कि निरीक्षण विधि क्या है, क्योंकि आप लोग पहले पढ़ चुके हैं। आज मैं आप लोगों को ये बतलाऊंगी कि किस प्रकार से डेटा का कलेक्शन ऑब्जर्वेशन मेथड्स के द्वारा किया जाएगा। निरीक्षण विधि अथवा निरीक्षण करने की अनेक तरह के प्रकार होते हैं और उसके विशिष्ट उपयोगों, स्पेसिफिक एप्लीकेशंस का भी उल्लेख पहले किया जा चुका है। जैसे निरीक्षण विधि क्या है, फिर से मैं बोल रही हूँ, उसके 3 प्रकार होते हैं: सहभागी निरीक्षण, असहभागी निरीक्षण, अर्धसहभागी निरीक्षण, participant observation, non participant observation और क्वासी ऑब्जर्वेशन। यहाँ पर इन तीन, इन सब चीज़ों को नहीं पढ़कर हम इनके डेटा कलेक्शंस के मेथड्स को पढ़ेंगे। ठीक है, अब हम आंकड़ों के संकलन, कलेक्शन ऑफ डेटा के उपकरण, टूल्स के रूप में निरीक्षण विधि या ऑब्जर्वेशन मेथड्स का मूल्यांकन सामान्य रूप से करने की कोशिश करेंगे। जब भी कोई रिसर्च किया जाता है तो उसमें रिसर्च करने के लिए बहुत सारे मेथड्स, बहुत सारी विधियाँ होती हैं। आप ऑब्जर्वेशन मेथड्स के द्वारा भी रिसर्च कर सकते हैं, इंटरव्यू मेथड्स के द्वारा भी कर सकते हैं, क्वेश्चनायर्स मेथड्स के द्वारा भी कर सकते हैं, केस स्टडी के द्वारा भी कर सकते हैं। निरीक्षण विधि के क्या-क्या गुण हैं इस डेटा कलेक्शंस को करने के लिए, सबसे पहले ये बतलाना जरूरी है उनके गुणों के आधार पर कि सभी विद्वानों में निरीक्षण का व्यवहार आंकड़ों के संग्रह के उपकरण के रूप में किया है। कलेक्शंस ऑफ डेटा को उनके टूल्स के रूप में किया गया है। मनोवैज्ञानिक अनुसंधान, साइकोलॉजिकल इंक्वायरी में भी आंकड़ों के संकलन के लिए निरीक्षण विधि का व्यवहार व्यापक रूप से किया जाता है। कारण, इसमें कुछ ऐसे गुण या लाभ हैं जो किसी दूसरे टूल्स या उपकरण या मेथड्स में नहीं उपलब्ध होते हैं। नंबर वन, व्यापक क्षेत्र, वाइड स्कोप। निरीक्षण विधि ऑब्जर्वेशन मेथड्स का एक गुण इसका व्यापक क्षेत्र है। इसका उपयोग वहाँ भी करना संभव होता है जहाँ प्रश्नावली, क्वेश्चनायर, अनुसूची, शेड्यूल्स आदि विधियों का व्यवहार करना संभव नहीं होता है। इस दृष्टिकोण से निरीक्षण विधि आत्म प्रतिवेदन प्रविधि, सेल्फ रिपोर्ट टेक्निक्स से बेहतर है। नंबर टू, विस्तृत अध्ययन। निरीक्षण विधि के आधार पर विस्तृत अध्ययन संभव होता है।
भिन्न भिन्न परिस्थितियों में प्रयोज्यों के व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है। सहभागी निरीक्षण पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन में निरीक्षक ऑब्जर्वर प्रयोज्यों के साथ रहकर उनके व्यवहारों का अध्ययन करता है और असहभागी निरीक्षण नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन में निरीक्षक अलग से समूह में जाकर लोगों के व्यवहारों का निरीक्षण विभिन्न परिस्थितियों में करता है। इस दृष्टिकोण से निरीक्षण विधि प्रश्नावली या साक्षात्कार अनुसूची इंटरव्यू शेड्यूल्स एंड क्वेश्चनायर से बेहतर है। नंबर थ्री, स्वाभाविक अध्ययन नेचुरल स्टडी। निरीक्षण विधि में स्वाभाविकता का गुण पाया जाता है। विशेष रूप से अनियंत्रित निरीक्षण अनकंट्रोल ऑब्जर्वेशन पर आधारित अध्ययन में यह गुण उपलब्ध होता है। इस दृष्टिकोण से यह निरीक्षण विधि वास्तव में एक्सपेरिमेंटल मेथड प्रयोगात्मक विधि से अधिक श्रेष्ठ है। नंबर फोर, यथार्थ अध्ययन रियल स्टडी। निरीक्षण विधि में यथार्थता का गुण पाया जाता है। विशेष रूप से अनियंत्रित निरीक्षण तथा अव्यवस्थित अध्ययन अनसिस्टमेटिक स्टडी में यह गुण पाया जाता है। कारण यहाँ अध्ययन परिस्थिति स्वाभाविक होती है, नेचुरल होती है। ऐसी परिस्थिति में जो अध्ययन किया जाता है वह अधिक यथार्थ रिलायबल होता है। अपने इसी गुण के आधार पर यह विधि एक्सपेरिमेंटल मेथड्स प्रयोगात्मक विधि से श्रेष्ठ है। नंबर फाइव, आनुभविक अध्ययन। निरीक्षण विधि पर आधारित अध्ययन सदा आनुभविक होता है। इस विधि में ज्ञानेंद्रियों और प्रधानता नेत्रों आईज पर प्रयोग किया जाता है। निरीक्षक ऑब्जर्वर अपनी आँखों से किसी घटना, फेनोमेना, तथ्य, फैक्ट या व्यवहार बिहेवियर का अध्ययन करता है और आवश्यक आंकड़े प्राप्त करता है। इसीलिए आंकड़ों के यथार्थ होने की संभावना अधिक रहती है। नंबर सिक्स, बच्चों, पागलों तथा पशुओं का अध्ययन, study of children, abnormal and animals. निरीक्षण विधि का एक गुण यह है कि इसके द्वारा बच्चों, पागलों तथा पशुओं का अध्ययन संभव होता है। प्रश्नावली, क्वेश्चनायर, अनुसूची, शेड्यूल्स, साक्षात्कार, इंटरव्यू आदि आत्म प्रतिवेदन प्रविधियाँ, सेल्फ रिपोर्ट टेक्निक्स के द्वारा बच्चों, पागलों तथा पशुओं के अध्ययन क्रमशः भाषा लैंग्वेज के अविकसित होने, भाषा के विकृत होने तथा भाषा के अभाव के कारण संभव नहीं है, लेकिन विभिन्न परिस्थितियों में उन सब के व्यवहारों के निरीक्षण के आधार पर उनका अध्ययन संभव होता है। नंबर सेवन, सामूहिक व्यवहार का अध्ययन, स्टडी ऑफ ग्रुप बिहेवियर। करलिंगर ने 2002 में कहा कि निरीक्षण विधि का एक गुण यह है कि इसके द्वारा समूह परिस्थिति, ग्रुप सिचुएशन में लोगों के व्यवहारों का अध्ययन करना तथा आवश्यक सूचना प्राप्त करना संभव होता है। जैसे सामाजिक पारस्परिक क्रिया परिस्थिति, सोशल इंटरेक्शन सिचुएशन में भिन्न भिन्न व्यक्तियों के बीच अंतः व्यक्तिगत संबंधों, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप से संबंधित तथ्यों, फैक्ट्स को के संग्रह, कलेक्शन के लिए केवल निरीक्षण विधि ही सक्षम है, आत्म प्रतिवेदन सेल्फ रिपोर्ट विधि नहीं। नंबर एट, वस्तुनिष्ठ अध्ययन, ऑब्जेक्टिव स्टडी। निरीक्षण विधि के द्वारा किसी विषय का अध्ययन वस्तुगत रूप से संभव होता है। यह गुण आत्म प्रतिवेदन विधि सेल्फ रिपोर्ट में नहीं है।
क्योंकि प्रश्नावली, अनुसूची, साक्षात्कार आदि आत्म प्रतिवेदन विधि में इस बात की संभावना रहती है कि प्रयोज्य सब्जेक्ट उत्तर देकर अपनी वास्तविक मनोवृत्ति, रियल एटीट्यूड, आवश्यकता, नीड, अभिलाषा, इच्छाएं आदि को छिपा सकता है, लेकिन उनके व्यवहारों का निरीक्षण विभिन्न प्राकृतिक परिवेशों में करके उनके भावों, फीलिंग्स, मनोवृत्तियाँ, एटीट्यूड्स, अभिलाषाओं, आवश्यकताओं, नीड आदि का सही अनुमान लगाया जा सकता है। नंबर नाइन, शोध आंकड़ों का मूल स्रोत, basic source of research data. Mohsin 1984 ने निरीक्षण विधि के गुणों की चर्चा करते हुए कहा कि यह विधि शोध आंकड़ों के संकलन का मौलिक स्रोत है। इसका व्यवहार कई अन्य शोध उपकरणों, रिसर्च टूल के साथ भी किया जाता है, जैसे प्रयोगात्मक विधि, एक्सपेरिमेंटल मेथड, साक्षात्कार विधि, इंटरव्यू मेथड आदि में भी निरीक्षण का महत्वपूर्ण योगदान रहता है। प्रयोग या साक्षात्कार के आधार पर जो भी आंकड़े प्राप्त होते हैं उनकी संपुष्टि, कंफर्मेशन, निरीक्षण के आधार पर प्राप्त आंकड़े के रूप में होती है। नंबर टेन, सरल अध्ययन, सिंपल स्टडी। दूसरी विधियों की अपेक्षा निरीक्षण विधि अधिक सरल विधि है। इस विधि के द्वारा किसी विषय के संबंध में जितनी आसानी से आवश्यक सूचनाएं प्राप्त हो जाती है, उतनी आसानी से दूसरी विधि से संभव नहीं हो पाता है। ये आप लोगों का ऑब्जर्वेशन मेथड्स में जो भी टूल्स, ऑब्जर्वेशन टूल्स लगे हैं, उसके डेटा कलेक्शंस के ये कुछ प्रमुख मेरिट्स एवं गुण हैं। नेक्स्ट क्लास में मैं आप लोगों का, आप लोगों को इसी के दोष या डिमेरिट्स या अलाभ या सीमाएं सब एक ही चीज़ होती है, डिमेरिट्स, डिसएडवांटेज और लिमिटेशंस पर चर्चा करूंगी।